इन्हें कहा जाता है मौत कापुल दोस्तों, दुनिया में कई ऐसी चीज़े हैं जो खूबसूरत होने के साथ ही काफी ज़्यादा ख़दरनाग भी होती हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी 10 ब्रिज की जो हद से ज़्यादा ख़तरनाग होने के साथ साथ बलाब के खूबसूरत भी है दोस्तों, कैपिलानो ब्रिज जो की कैपिलानो नदी पर बना है दुनिया के सबसे खतरनाग ब्रिजस में से एक माना जाता है इसकी कुल नमबाई 140 मीटर से भी ज्यादा है और ये नदी से लगभग 70 मीटर उंचाई पर स्थेत है ये ब्रिज पहले रसियों से बना हुआ था लेकिन बाद में इसे केबल से रिप्लेस कर दिया गया इस ब्रिज को पहली बार 1888 में खोला गया था दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस ब्रिज पर लगभग साल भर 1.2 मिलियन से भी ज्यादा लोग ट्रावल करने आते हैं इस ब्रिज के आसपास साथ से भी ज्यादा इससे छोटे छोटे ब्रिज मौजूद है ये सब ब्रिज एक बार का हिस्सा है दोस्तों रस्यों से बना ये ब्रिज खतरनाक है क्योंकि अगर इस पर 100 टन से ज्यादा के लोग टहलते हैं तो ये किसी भी समय गिर सकता है 9. कैरेकर रेडे ब्रिज आर्लेंड दोस्तों रस्यों से बना ये पल दुनिया के सबसे खुपसूरत ब्रिजस में से एक है इसकी खुपसूरती का कारण इसके नीचे समुद्र की मौजूदगी होना है समुद्र की मौजूदगी जहां इसे खुपसूरत बनाती है वहीं इसके खतरनाक होने का कारण भी है दोस्तों, ये हमारी लिस्ट में एक मातर ऐसा ब्रिज है जिस पर खतरा होने के बावजूद आप आख बंद करके चलने को भी तयार हो जाएंगे लेकिन अगर आप ऐसा करने वाले हैं तो रुप जाएए इस ब्रिज की कुप सुरुदी के कारण यहाँ टूरिस्ट अट्राक्ट होते रहते हैं लेकिन इस ब्रिज पर रोजाना किसी ना किसी यात्री की मौत हो जाती है चार्सोचे मीटर लंबे और 114.60 मीटर उचाई पर बना आउस्ट्रिया का हाई लाइन 179 दुनिया के सबसे खतरनाक हैंगिंग ब्रिज में से एक है दोस्तों यह ब्रिज किसी भी तरह के सपोर्ट से नहीं टिका है यह ब्रिज हर बत लटकता रहता है और मैक्सिमम लोगों के इस ब्रिज पर सवार होने के बाद यह ब्रिज और भी ज्यादा खतरनाक नजर आता है लटकते रहना ही इसके खतरनाक होने का कारण है क्योंकि यह कभी विगिर सकता है दोस्तों ये ब्रिज पहाडियों के बीच में बना है और इसके नीचे जंगल होने के कारण ये काफी ज्यादा खुबसूरत नजर आता है इस ब्रिज पर रखा गया हर कदम आपको सुकून और डर का एक साथ एहसास कराएगा साथ सीधू रिवर ब्रिज बटॉंग दोस्तों ये ब्रिज हमारी लिस्ट में एकलौता ऐसा ब्रिज है जहां से गाडियां ट्रावल कर सकती है लेकिन इसे लिस्ट में रखने का कारण है इसके हद से ज्यादा खतरनाक होना दोस्तों ये 1500 फीड की उचाई पर स्तित है और तकरीबन 4000 फीड लंबा है इतना लंबा होने के बावजूद ये ब्रिज बिना किसी पिलर के खाई के उपर बना हुआ है अगर आपको यहां कभी जाने का मौका मिला तो यहां रुक कर नीचे जहागने की कोशिश बिल्कुल भी मत कीजिएगा दो परवतों को जोडता हुआ ट्रिफ्ट ब्रिज हमेशा ही काफी ज्यादा खतरनाग नजर आता है ये ब्रिज 170 मीटर लंबा है और इसकी उचाई 100 मीटर से भी ज्यादा है दोस्तों ये ब्रिज ट्रिफ्ट ग्लेशर के उपर बना हुआ है ये bridge तक तक काफी खुबसूरत नजर आता है जब तक ग्लेशियर जमा रहता है लेकिन जैसे ही गर्मी बढ़ती है ग्लेशियर के बिगलने के कारण ये bridge काफी ज्यादा खतरनाग हो जाता है इस bridge पर से गिरने के बाद लोगों की जान जाने तक का खतरा बना रहता है पूरी दुनिया में हमेशा पूरे 40 से भी ज्यादा ग्लास ब्रिज हैं उन्ही में से एक ब्रिज है शैंक्जियाजी ग्लास ब्रिज दोस्तों ग्लास ब्रिज पूरी तरह पारदर्शी और आरपार देखने लाइक होता है इस पुल की कुल लंबाई 430 मीटर है और इसकी जमीन से उचाई 300 मीटर से भी ज्यादा है आप इस फुल पर जाकर बहतरी नजारे देख सकते हैं दोस्तों जब ये ब्रिज खोला गया तो ये ब्रिज दुनिया का सबसे लंबा काच का बोल था ये खतरनाक होने के साथ ही काफी खुबसूरत भी है इसके खतरनाक होने का कारण है इसका शीशा ये पुल शीशे का बना होने के कारण कभी भी तूट कर गिर सकता है दोस्तों ग्यारले ब्रिज कुछ साल 2015 में खोला गया था ये तकरीबन 360 मीटर से भी ज्यादा लंबा है और 100 मीटर से भी ज्यादा उचाई परस्थित है ये ब्रिज केबल का बना हुआ है और ये काफी ज्यादा खतरनाक नजर आता है यहाँ जाने वाले कई लोगों की हार्ट अटक के करण मौत भी हो चुकी है इसके खतरनाक होने का करण केबल से बना होना है इस ब्रिज से दिल दहला देने वाले नजारे देखने को मलते है लेकिन इस बात को नाकारा भी नहीं जा सकता कि ये ब्रिज काफी ज्यादा खुपसूरत है अगर आग दिल के पक्के हैं तो इस ब्रिज से संसेट देखने जरूर जाईएगा यहां से संसेट काफी ज्यादा खुबसूरत नजर आता है हमारी इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर जगा बनाने वाला ड्रिफ्ट क्रीक प्रेच आपको शुरुवात में सामान ने लग सकता है लेकिन दोस्तों मैं आपको ये बता दूँ कि ये सामान निब बिल्कुल नहीं है जंगलों से घिरा ये प्रेच डेड मील लंबा है इस पर टहलते समय आप जंगली जानवरों, जर्नों और जंगल की खुबसूरत चीजों को देख सकते हैं ये खुबसूरत होने के साथ ही खतरनाक भी है ये यहां के जंगलों के कारण काफी ज्यादा खौफनाग नज़र आता है एक स्टॉर्म से रिवर प्रेच साउथ आफ्रिका दोस्तों हमारी लिस्ट में सबसे उपर और सबसे खतरनाक ब्रेच है साथ आफ्रिका का स्टॉर्म रिवर प्रेच इस ब्रेच की कुल लंबाई 120 मीटर से भी ज्यादा है और ये कुल 100 मीटर से भी ज्यादा उचाई पर है इस ब्रेच को इटालियन इंजीनियर रिक्यार्डो ने डिजाइन किया था स्टॉर्म नदी पर बना ये पुल कॉंक्रीट से बना हुआ है और इसका डिजाइन यूनीक है दोस्तो इस पुल को कभी भी चार हिस्सों में बाटा जा सकता है जो इस पुल की खासियत है इस पुल की खासियत ही इसके खतरनाक होने का कारण भी है ये पुल खुल सकने के कारण कभी वी गिर सकता है तो दोस्तों ये थे हमारे टॉप टेन मोस्ट डेंजरॉस हैंगिंग ब्रिजेज अगर आप कोई वीडियो पसंदाया हो तो वीडियो पर लाइक का बटन जरूर क्लिक करें हमें कमेंट करके बताएं कि आप इनमें से किस ब्रिज पर जाना चाहेंगे दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप घर बैठे वीडियो देखते हुए चीतना चाहते हैं इनाम तो हमारे चैनल के पहले गिववे में जरूर पाटिस्पेट करें उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों गिववे कि अवल 26 मई 2019 तक ही चलेगा इसलिए थोड़ा जल्दी करें ऐसी ही वीडियो देखने के लिए टॉप 10 हिंदी के चैनल को सब्सक्राइब करें